Hello and welcome to India News Sports और मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। कार्डिफ में श्रीलंकाई क्रिकेट टीम ने अफगानिस्तान के खिलाफ 36.5 ओवर में 10 विकेट के नुकसान पर 201 रन बना लिए हैं। हालांकि इस मुकाबले की बात करें तो ये मैच बारिश की वजह से काफ़ी देर तक रुका रहा, जिसके चलते दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला इकतालीस इकतालीस ओवर का हो गया। तो आज के मुकाबले में अगर श्रीलंका की बात करें बल्लेबाजी की, तो वो एक बारी फिर से नाकामयाब देखने को मिली है, जैसे कि उसने न्यूजीलैंड के खिलाफ दिखाई थी। हालांकि इस मुकाबले में बात करेंगे तो उनकी जो ओपनिंग पेयर थी करुणारत्ने और कुशाल परेरा, दोनों ही बल्लेबाजों ने सूझबूझ के साथ बल्लेबाजी करी थी और सलामी जोड़ी ने काफ़ी अच्छी शुरुआत करी थी, टीम को काफ़ी अच्छी शुरुआत दी थी। लेकिन इसके बाद कहेंगे कि उनके जो दूसरे बल्लेबाज थे वो आज के मैच में मोहम्मद नबी, जो अफगानिस्तान के ऑफ स्पिनर हैं, उनके सामने अपने घुटने टेकते नजर आए। वहीं अगर इस मुकाबले की बात करें तो दिमुथ करुणारत्ने ने 30, कुशाल परेरा ने 78, लाहिरू तिरुमाने ने 25, कुशाल मेंडिस ने 2, एंजेलो मैथ्यूज़ ने 0, धनंजय डिसिल्वा ने 0, थिसारा परेरा ने 2। इस मुकाबले में अगर श्रीलंकाई टीम की बल्लेबाजी की बात करें तो उनके स्टार्टिंग के ही तीन बल्लेबाजों ने स्कोर करा है। इसके अलावा जो उनके निचले क्रम के बल्लेबाज हैं या फिर मिडल ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, वो अफगानिस्तान के गेंदबाजों के सामने घुटने टेकते नजर आए। वहीं अगर अफगानिस्तान की गेंदबाजी की बात करें तो उनकी तरफ से मोहम्मद नबी ने चार और राशिद खान ने दो विकेट हासिल करे हैं। तो अब देखना ये होगा कि अब थोड़ी देर में अफगानिस्तान की टीम श्रीलंका के खिलाफ बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरेगी। क्या श्रीलंका की टीम अफगानिस्तान के खिलाफ ये स्कोर जो 201 रनों का खड़ा कराए, क्या वो इसको रोक पाएगी? क्योंकि अगर श्रीलंका की बात करें तो उनके पास तिसारा परेरा, लसित मलिंगा और लकमल जैसे गेंदबाज हैं। वहीं अगर अफगानिस्तान की बात करें तो उनके पास हज़रतुल्लाह ज़ज़ई, राहत शाह हैं और मोहम्मद नबी हैं, मोहम्मद शहजाद जैसे बल्लेबाज हैं। तो कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि अफगानिस्तान की टीम का पलड़ा ज़्यादा माना जा रहा है श्रीलंका के मुताबिक, क्योंकि अफगानिस्तान टीम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी काफ़ी अच्छे बल्लेबाजी करी थी और काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करी थी और ऑस्ट्रेलिया जैसी पांच बारी खिताब जीतने वाली टीम को टक्कर दी थी। तो ऐसे में कहीं ना कहीं श्रीलंका टीम के लिए यह मुकाबला काफ़ी कठिन होने वाला है। तो अब देखना ये होगा कि श्रीलंकाई टीम गेंदबाजी में क्या रणनीति अपनाती है अफगानिस्तान के खिलाफ। और मैच से जुड़ी और खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और आप हमारे India News Sports के चैनल को सब्सक्राइब करें।